नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM HUB में। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएँ सब्सक्राइब करें तथा बाजू में जो बेल आइकन है उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको CGPSC और VYAPAM की लेटेस्ट अपडेट आपको जल्द से जल्द मिल सके। देखिए दोस्तों, जैसा मैंने आप सभी को कहा था कि CGPSC में कंटिन्यू वैकेंसी आने वाली है और उसी कड़ी में आज वैकेंसी आ गई है। 28 तारीख को जो है ये विज्ञापन जो है वो आपको रोज़गार नियोजन में देखने को मिलेगा। चूँकि आज सबको मालूम है 24 तारीख है, तो देखिए ये 24 तारीख का दिनांक है जो आज नोटिफिकेशन आया है दोस्तों। अब जो है पीएससी जो है, हर पीएससी है वो इसका एग्ज़ाम लेगा और इसी कड़ी में पीएससी ने एक विज्ञापन जारी किया है आज दोस्तों। तो आप सभी इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए जो इस में योग्य है उसके लिए महत्वपूर्ण है। तो जल्दी से चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे आज जो है विज्ञापन निकला है पशु चिकित्सक सहायक शल्य चिकित्सक पशुधन विकास विभाग के पद पर सीधी भर्ती के लिए। मैंने आप सभी को बताया था कि जो चिकित्सा से रिलेटेड है उसके लिए जो है वैकेंसी आने वाली है। तो जिन्होंने वो वीडियो, जो मेरे रेगुलर व्यूअर है वो सभी जानते हैं कि मैं कंटिन्यू बोल रहा था कि वैकेंसियाँ आएगी और देखिए वैकेंसियाँ आ रही है। जो निगेटिव लोग हैं, मैं आप सभी को बोल रहा हूँ वो निगेटिव लोगों से आप सभी दूर रहिए, क्योंकि वैकेंसियाँ तो कंटिन्यू निकल रही है। बस आपको अपनी तैयारी को कंप्लीट करना है, चाहे वो मंडी निरीक्षक की तैयारी हो, सहायक संपरीक्षक की तैयारी हो या CGPSC की तैयारी हो। CGPSC कंटिन्यू वैकेंसी निकालेगा, CG VYAPAM भी कंटिन्यू वैकेंसी निकालेगा। मैंने आप सभी को कहा है कि अब जो वैकेंसी निकलेगी वो 2023 के आचार संहिता लगते तक जो है वैकेंसी निकलेगी। तो चलिए हम इस वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे जो है तारीख बताया ऑनलाइन जो जिसमें अप्लाई करेंगे वो जो तारीख है, देखिए वो तारीख है आपका सत्रह आठ दो हज़ार इक्कीस और अपन जो है पंद्रह नौ तक जो है उसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ ही देखिए यहाँ पे और भी चीज़ें बताई गई है, जैसा कि यहाँ पे जो है उपरोक्त परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन सत्रह आठ को मध्याह्न बारह बजे से पंद्रह नौ तक जो है वो ये जो पीएससी की साइट है उसमें आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। और साथ ही साथ जो है इसका अभी फ़िलहाल एग्ज़ाम जो डेट है वो जो है क्लियर नहीं किया गया है। इसी कारण मैं आपको बोलता हूँ कि पीएससी जो है कंटिन्यू वैकेंसी निकालेगा। देखिए यहाँ पे पशुधन विकास निगम के द्वारा ये जो है वैकेंसी निकली है। और देखिए यहाँ पे अगर हम वैकेंसी की बात करें तो 24 दोस्तों 24 पद है। देखिए बहुत ज़्यादा पद है 24 पद, जिसमें 10 पद जो है वो सामान्य के लिए है, जो है अनारक्षित जिसको बोलते हैं। और यहाँ पे देखिए अगर हम इसकी योग्यता की बात करें तो देखिए यहाँ पे जो एक चीज़ आप देखिए यहाँ पे पदों की संख्या परिवर्तन भी है तो ये संख्या बढ़ भी सकती है। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पे इसके अगर हम जो योग्यता की बात करें तो देखिए यहाँ पे योग्यता है, देखिए यहाँ पे पद का वेतनमान एवं शैक्षणिक योग्यता है। पशु चिकित्सा सहायक शल्य चिकित्सक राजपत्रित द्वितीय श्रेणी है, इसका जो वेतनमान है छप्पन हज़ार सौ है। और अगर हम इसकी शैक्षणिक अर्हता की बात करें तो देखिए भारत या विदेश के किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्था में पशु चिकित्सक विज्ञान में स्नातक तथा विधि के नियम के अधीन स्थापित छत्तीसगढ़ राज्य पशु चिकित्सा परिषद के अधीन पद के विज्ञापन की तारीख के पूर्व जो है वो पंजीकृत हुआ हो। पहले जो अब विज्ञापन निकलने के बाद जो है वो पंजीकृत नहीं माना जाएगा। परीक्षा अवधि तीन वर्ष की, जैसे आप सभी को मालूम है। तो ये सब देखेंगे आप, अगर जो योग्य है इसके तो आप ज़रूर इसमें फॉर्म भरिए, क्योंकि इसमें जो कंपटीशन है बहुत कम रहता है। अगर यहाँ पे आयु सीमा के बारे में भी नीचे दिया गया है कि देखिए यहाँ पे जो निर्धारित जो है वो 21 वर्ष होना चाहिए और 30 वर्ष से अधिक जो है वो स्थानीय मूल निवासियों के लिए जो है 40 वर्ष रखी गई है। और साथ ही साथ यहाँ पे अन्य जो है एस टी, एस सी और ओ बी सी के लिए जैसे कि सीमा बताई गई है। आप इसका जो पी डी एफ है आपको मैं telegram channel में दे दूँगा, आप वहाँ जाके इसे देख सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आप जो है इसमें और भी जो जानकारी दी गई है हम उस पर भी बात करेंगे, आप इसका और बारीकियों से ध्यान देख सकते हैं। और साथ ही साथ देखिए हम अगर इसके सिलेबस की बात करें तो जो ये पेपर होगा 330 नंबर का होगा, जिसमें 300 नंबर का जो है परीक्षा होगी, जिसमें कि आपको 50 प्रश्न जो है मतलब 100 नंबर जो है आपको जो हमारे सी जी जी एस से छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान से पूछे जाएंगे, और जो 100 नंबर 100 प्रश्न जो है 200 नंबर के वो जो है वो आपको संबंधित विषय से दिया जाएगा। देखिए इसका जो सिलेबस है इसमें बताया गया माइनस मार्किंग। देखिए सिलेबस एकदम छोटा सा है, छत्तीसगढ़ का है पूरा। उसके बाद हम पूरा देखेंगे तो पशु चिकित्सा का ही है, पशु चिकित्सा से जितना एनाटॉमी, एनिमल फिजियोलॉजी, पशुधन, मुर्गी पालन, ये सब जो है पूरा आपको मैं telegram channel में दे दूंगा, तो आप वहां से उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है कि CGPSC ने जो है जो है वो आ, बोलना चाहिए वैकेंसी निकाली है और बहुत जल्द जो बोलना चाहिए इसके अन्य भी वैकेंसियाँ निकलेगी, तो आप सभी जो है रेडी हो जाइए। अब जो है CGPSC जो है वैकेंसी निकालेगा, तो बिल्कुल भी अब आप निराश मत होइए और मोटिवेट रहिए और अपनी तैयारी ज़रूर करते रहिए। तो जो आज का एक छोटा सा वीडियो यहीं तक, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।